हमारे साथ भोजपुरी सिनेमा जगत के अभिनेता और गायक राकेश मिश्रा जी हैं। सबसे पहले तो ETV Bharat में आपका स्वागत है और बहुत सारा हिट गाना आप एक से एक बढ़ के दिया है। सबसे ज़्यादा सुने जाने वाला ये राजा तनी जाई ना बहरिया, ETV Bharat के दर्शकों के लिए भी ये गाना आपके मुंह से सुनना चाहेंगे।
ETV Bharat के सभी दर्शकों को राम राम, नया साल का बहुत बहुत बधाई और उम्मीद करते हैं कि I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपका शुभ आशीर्वाद प्यार दुलार जैसे मिलता है मिलता रहेगा मुझे। और मेरा शुरुआत भी आपके पसंदीदा गीत से ही होगा। हम्म, कि कोरा में सट के उलट के पलट के आ दिल बड़ा देहिया तूर हो, कि बिजली के तार में बेकार अझुरैला मने मने कैला मजबूर हो, कि लहे लहे छुई जनी हमारा पमुई राजा दर्द से गिरे लागिलो ए राजा तनी जाई ना बहरिया, कि टूटता बदन पोरे पोर ए राजा तनी जाई ना बहरिया। बरहम बाबा कहिया होई हमर शादी, सब धंधा मंदा पड़ल होता बर्बादी, कि भूख पियास छछन तनी देख भइल शाम, हाय राम काचा बादाम ले ल काचा बादाम। लगातार ग्यारह दिनों से आप लोग ट्रेंडिंग में उसको गाने को रखे हैं, इसके लिए आप सभी को तहे दिल से कोटि कोटि प्रणाम।
अच्छा, कोविड काल में पहले फेज में जब कोरोना संक्रमण आया था तो भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री ने पूरा देश विदेश मतलब कहें तो प्रभावित हुआ था। फिर एक बार तीसरी लहर में कोरोना संक्रमण आया है तो क्या लगता है कि भोजपुरी सिनेमा के जितने भी कलाकार हैं उन पर भी थोड़ा सा असर पड़ेगा या पड़ रहा है?
आ, सर आ, जब देश पे ही विपत्ति आता है तो पूरे देश को क्षति होती है, इसमें हम आप कोई बटा हुआ नहीं है, ये देश हमारा है, इस देश के हम वासी हैं। अब इसी में जीवन को लेकर चलना है, सब लोग लेके चल भी रहे हैं। आप कैसे लेके चलते हो, कैसे करते हो। अब कोविड आया है तो सुई भी पड़ रहा है, इलाज भी चालू है। और जहाँ तक मुझे लगता है कि हिंदुस्तान एक आध्यात्मिक देश है, यहाँ पे दुनिया का बड़ा से बड़ा हिरण्यकश्यपु आ ताड़िका माड़िका जब असर ना कैली तो हाथा ना असर ना होई।
लोगों के लिए इस कोविड काल में क्या कुछ मैसेज देंगे, कुछ दो शब्द?
सर, मेरा एक ही मैसेज है कि आप सभी लोग अपना हर चीज़ कीजिए, आप माइंड पे प्रेशर मत लीजिए, क्योंकि प्रेशर एक सबसे बड़ा चीज़ होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि बीमारी सोच सोच के बीमारी हो जाती है। प्रेशर मत लीजिए, जैसे आप खेलते हैं कूदते हैं रहते रहिए। हाँ, अब उसी में क्या है कि साफ सफाई, साफ सफाई मतलब सैनिटाइज करना, अपने आप को मास्क मेंटेन करना। जब भी आप भीड़ भाड़ जगह पे जाइए थोड़ा सा अपने आप को मेंटेन कीजिए। और जैसे अगर हमारे ऊपर आप कमेंट करेंगे कि हम लोग बिना मास्क के हैं, तो हम लोग दो लोग हैं, सुई भी लिए हैं, नीचे टेस्ट भी हुआ है जब ऊपर आए हैं, तो तो कहीं ना कहीं एक सेफ्टी जोन में होकर ही काम कीजिए।
राकेश मिश्रा भोजपुरी गाना को लेकर के हमेशा सुर्खियों में रहे भी हैं, अभी भी हैं। भक्ति गाना भी आपका कोई अच्छा हो जो लोग दर्शक ज़्यादा पसंद किए हों?
मैंने दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार बाईस चालू हो गया, अभी तक कम से कम 2000 से ढाई हज़ार देवी गीत गाया हूँ।
कुछ जो सबसे ज़्यादा मतलब लोगों के द्वारा प्यार दुलार मिला हो।
हाँ, एक गाना था मेरा जो 2011 में आया था, उसका एक लाइन था कि हम्म, आवे के परी ए मैया, आवे के परी तोहरा आवे के परी, जब आंगना में घिउ दिया बरी ए भवानी मैया आवे के परी।
भोजपुरी सिनेमा पहले और अब में आप क्या देख रहे हैं? पहले भी भरत शर्मा से लेकर के बहुत सारे ऐसे मतलब रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो पहले और अब में क्या है? क्योंकि अब बिहार यूपी तक ही भोजपुरी सिनेमा जगत मतलब सीमित नहीं है, देश विदेश तक लोग इसको पसंद करते हैं, सुनते हैं, देखते हैं।
आप पैदा होते हैं, फिर बच्चे होते हैं, फिर बच्चे से सियान होते हैं, सियान से जवान होते हैं, जवान से बुढ़ाते हैं।
जवान होते हैं, बूढ़े होते हैं। हम्म।
उसी तरह एक वर्किंग चलते रहता है। अब हम 2021-22 के फेज में हैं, ये एक नए जनरेशन का और यंगस्टर के हिसाब से चलने वाला फेज है, तो अभी हम वैसा ही तैयारी कर रहे हैं।
एक दो गाना और आपका जो हिट रहा हो दर्शकों के लिए सिर्फ सुना दीजिए सिर्फ
आ, सर आ, मैं सुना देता, बट मुझे भी कुछ पर्सनल वर्किंग है, तो सो प्लीज़ अभी क्षमा चाहता हूँ।
एक रिक्वेस्ट है, एक गाना।
नहीं, थोड़ा सा क्षमा चाहता हूँ सर, क्योंकि आप चार तीन से चार गाना क्रॉस कर चुके हैं एक इंटरव्यू में।
कहाँ दो तीन तो गाना हो एक गाना और, एक गाना और कम से कम दर्शकों के लिए टीवी के।
हाँ, तो वही आपका शुरुआती गाने के साथ हुआ। तो एक एक गाना आ, है जो चर्चा में था अभी, काफ़ी वो भी गाना बजा है कि कि बेरी बेरी छुआ तानी हई का हो, बेरी बेरी छुआ तानी हई का, ए राजा तू त जवान हम लइका।
भोजपुरी सिनेमा में खेसारी लाल, पवन सिंह और अक्षरा तीनों कोई एक दूसरे पर प्रत्यारोपण लगा रहे थे, आप उसमें नहीं आए, लेकिन बहुत सारे जो दर्शक जो हैं, जो पवन सिंह को मानते हैं, जो खेसारी को मानते हैं, उनके बीच भी दरार पैदा हुआ है, इसको लेकर के क्या कहेंगे आप? कुछ आपके फैन होते हैं, कुछ पवन सिंह के फैन होते हैं।
मैंने नहीं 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 फैन फैन तो चलिए वो तो प्यारे हैं, वो तो आ, फैन एक ऐसे शब्द होते हैं जो वो सबको सुनते हैं और वो सबके होते हैं, सबको प्यार देते हैं।
हम्म। लेकिन सोशल मीडिया पे बहुत फैन के द्वारा
नहीं, सोशल मीडिया पर तो जो, जो हो ही रहा है।
हम्म।
वैसे आप अभी तक कितना बार इन लोगों का नाम जप लिए हैं, मैंने पर्सनली?
अभी आपसे हम बात कर रहे हैं, ज- जपने का तो सवाल ये सुर्खियों में ही रहे हैं इस
नहीं, जप नहीं, बात नहीं, बात नहीं समझे मेरा। जपने का मतलब ये तो है कि जैसे देश में और भी आर्थिक हालात चर्चाएं बहुत सारे हैं, मैं, मैं वही बोल रहा हूँ।
बहुत सारे कोविड काल का हुआ, कोविड से अभी बात किया आपने।
लेकिन आ, जैसे जैसे मान लीजिए कि
हम इसलिए बात किए हैं कि भोजपुरी सिनेमा हमेशा अश्लीलता को लेकर के और दो बड़े कलाकारों के जुबानी जंग से कहीं ना कहीं
नहीं नहीं, हम भी हम भी वही बात कर रहे हैं। हम आपको ये बोले ना कि जैसे कलाकारों के लिस्ट में पचास साठ गो हैं, नहीं समझे आप?
हम्म, अभी कलाकार हैं, अभिनेता भी हैं।
मैं वही बोल रहा हूँ, मतलब पचास साठ लोगों का लिस्ट है, बट इसमें अगर आप ये तीन पॉइंट पे हैं, जैसे बड़े भैया पवन जी, खेसारी जी, अक्षरा जी, तो यानी कि उनकी बात आपको समझ में आ गई है तभी ना आप चर्चा में हैं।
हम्म।
मैंने ये बोला कि आप ध्यान केंद्रित वहाँ किए हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि और भी तो गाने वाने सब रोज ही आ रहे जा रहे हैं।
नहीं, हम ये जानना चाहते हैं कि क्या पवन सिंह भोजपुरी के भगवान हैं?
नहीं, अच्छा जानना चाहते हैं आप तो अब क्या है, देखिए, नहीं चीज़ों को समझिए।
कौन भगवान?
अब आप उन्होंने आ, उनकी टॉकिंग है, उन्होंने क्या सोचा है। अब एक थॉट को आप किसी पांचवें आदमी से कैसे जानना चाहेंगे कि वो सोच क्यों निकला था, कब निकला था?
अभी उसी सिनेमा जगत में है जी।
सिनेमा जगत में है, सिनेमा जगत में
आपको अच्छा लगता है कि इस तरह से मंच पर आकर के कोई कुछ बयानबाजी करता है?
नहीं, नहीं, हम ये नहीं बोल रहे हैं, हम सिनेमा जगत में हैं, लेकिन अरे बता तो रहे आपको, हम सिनेमा जगत में, लेकिन मेरे बाबूजी का नाम अलग है, मेरी माँ का नाम अलग है, मेरा गांव अलग है, मेरा सब सिस्टम अलग है, मेरा बोलने चलने का व्यवहार अलग है।
हम्म। किसी के बीच में इंटरफेयर करना अच्छा नहीं है। हम्म।
तो कहने का मतलब है कि हमारा काम है कि हम अपने जितने भी बड़े हैं, आदरणीय हैं, वो अपना लाइफ कैसे जीते हैं। हम किसी के लाइफ पे हम कौन होते हैं उंगली उठाने वाले भाई, हम कौन होते हैं? हमारा काम है, हम जिस तरह से हम कलाकार अगर हैं तो हमारा काम है कलाकारी करना, हमारा काम भाषण देना तो है नहीं, तो हम भाषण क्यों देंगे?
चलिए अंतिम समय, बिहार में प्रतिभाओं की कमी है, कलाकारों की कमी है, क्या कुछ और सपोर्ट होना चाहिए था?
कमी किसी चीज़ की नहीं है। बिहार ही एक ऐसा धरती है जहां प्रतिभाएं हद से ज़्यादा है।
हम्म।
बिहार उर्वरक है, धरती एक ऐसी है, ये ये उत्पन्न करता है और इतना ज़्यादा करता है जिसकी कोई सोच भी नहीं सकता है। लेकिन बिहार में जल्दबाजी बहुत जल्दी है। लड़के जैसे आपने बोला ना, अभी एक लड़की इतना बेहतरीन काम कर रही है बिहार में, आपको पता है उसके बारे में? बेहतरीन काम कर रही है, वो अच्छे अच्छे आर्टिस्टों को पीछे कर देगी। लेकिन जानते हैं क्या है कि माहौल नहीं है। माहौल क्यों नहीं है? एक तरफ जो आप खुद ही बोल रहे थे कि आजकल हमारे यहाँ एक चीज़ नया फैशन चला है, एक दिन में कैसे चर्चा में आएंगे, अब उसके लिए शॉर्टकट अपनाते हैं।
हम्म।
हार्ड वर्किंग जो होता है ना ब्रदर, ये शरीर सत्रह साल का तपाया हुआ शरीर बैठा है आपके सामने। कब से लगे हैं हम? ग्यारह साल की उम्र से लगे हैं।
आज यहाँ आपके सामने बैठे हैं, दाढ़ी मुँह सब आ गया। तो 2003 से लगे हैं और 2022 में आपसे बात कर रहे हैं। इतना दिन का घोर तपस्या चल रहा है और प्रभु से रोज विनती करते हैं कि प्रभु काम में कुछ सक्सेस दे दीजिए। हार्ड वर्किंग ही सब कुछ है ब्रदर।
अच्छा, बिहार में हम ये बोलना गया है कि सरकार से कुछ कहेंगे आपकी फिल्म बनाने को लेकर के बिहार में कुछ है कि नहीं जगह, या क्या कुछ करना चाहिए?
देखिए, मैं बता रहा हूँ, पंद्रह बीस साल से तो कहते बा लोग, जब से भोजपुरी उन्नीस सौ अस्सी से लोग कहता, आ बनियो गइल, बनिए गइल होई, तो जब कहाला से बनिए जाए के रही तो उन्नीस सौ अस्सी से दो हज़ार बाईस आ गई, ना बनल। बाबूजी मर गए, बाबा मर गए, ओकर से सुनत तनी जब का दो हई हुई भोजपुरी में। जिस दिन उनका मूड हो जाएगा, जो भी वहाँ से आदेश होगा, कोई मूडियल जो भी होगा, जिनके मूड में होगा, जिनको करना होगा, जिनके हाथों से लिखा रहता है, कहावत हम लोग के यहाँ कि जवन भाग्य में लिखल बा उ हो जाला, जकरा हाथों से उ होके कोई हो जाई। प्रयासरत हैं, थे और रहेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
ये थे हमारे साथ राकेश मिश्रा जी। इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि बिहार में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, बस थोड़ी सी बिहार सरकार अगर ध्यान दे तो बिहार के कलाकार भी आज देश विदेश में अपना परचम जिस तरह से लहरा रहे हैं और आने वाले दिनों में लहराएंगे। सहयोगी अशोक के साथ नीरज कुमार, ETV Bharat, पटना।